Lalu Prasad Yadav के 17 ठिकानों पर CBI की छापेमारी को लेकर हड़कंप मचा हुआ है। दिल्ली से लेकर पटना तक हुई इस छापेमारी पर अब राजनीतिक प्रतिक्रिया भी आने लगी। इसी कड़ी में हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के मुखिया और Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री Jitan Ram Manjhi ने ट्वीट किया है। अब उनके इस ट्वीट पर भी कई सवाल खड़े होने लगे। दरअसल Jitan Ram Manjhi ने CBI की रेड को लेकर लिखा कि घर का भेदी लंका ढाए, मौका देख बाहर उड़ जाए। अब उनके इस ट्वीट का इशारा किसकी तरफ है ये कह पाना मुश्किल है, लेकिन एक बात तो साफ है कि CBI की इस रेड को लेकर Jitan Ram Manjhi का इशारा कुछ और लोगों की तरफ है। लंबे वक्त तक जेल में रहने के बाद चारा घोटाले से जुड़े डोरंडा ट्रेजरी मामले में Lalu Yadav को जमानत भी मिली थी, जिसके बाद Lalu Yadav पर CBI ने एक बार फिर से शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। CBI की टीम ने Lalu Yadav से जुड़े 17 ठिकानों पर छापेमारी की, जिसमें Lalu Yadav, उनकी पत्नी rabri devi और बेटी मीसा भारती के पटना, गोपालगंज और दिल्ली स्थित जगहों पर ये छापेमारी की गई। आपको बता दें कि ये घोटाला तब का है जब लालू प्रसाद यादव संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन सरकार में केंद्रीय मंत्री थे। CBI ने आरोपों की प्रारंभिक जांच दर्ज की थी, जिसे प्राथमिकी में अब बदल दिया गया है। आरोप है कि जब Lalu Yadav केंद्रीय रेल मंत्री थे तब नौकरी देने के नाम पर लोगों के जमीन और प्लॉट लिए गए थे, जिस मामले में CBI ने केस दर्ज करते हुए लालू के ठिकानों पर छापेमारी की है। वहीं इस छापेमारी को लेकर आरजेडी ने ट्वीट किया और लिखा कि कुछ लोग मगरमच्छ को पानी से डरा रहे हैं। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।